प्रश्न छह, सिद्ध कीजिए कि दो samroop त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात उनकी संगत माध्यिकाओं के अनुपात का वर्ग होता है। यहाँ हमें दिया गया है कि त्रिभुज ए बी सी त्रिभुज डी ई एफ के samroop है तथा ए पी और डी क्यू क्रमशः त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज डी ई एफ की माध्यिकाएं हैं, मीडियन है। तो हमें सिद्ध करना है एरिया ऑफ triangle ABC बटा area of triangle DEF AP square बटे डी क्यू स्क्वायर है, अर्थात उनकी माध्यिकाओं के अनुपात का वर्ग के बराबर है। हम इसकी उपपत्ति समझते हैं, प्रूफ समझते हैं। हम जानते हैं कि दो samroop त्रिभुजों का क्षेत्रफल का अनुपात उनकी संगत भुजाओं के वर्ग के अनुपात के बराबर होता है, अर्थात एरिया ऑफ triangle ABC बटा एरिया ऑफ triangle DEF बराबर होगा ए बी स्क्वायर बटे डी ई स्क्वायर। ये उनकी भुजाओं का वर्ग के अनुपात के बराबर होता है, उनके क्षेत्रफलों का अनुपात, इसलिए ये हमारा पहला समीकरण हो गया। अब हम देखते हैं कि ए बी बटा डी ई बराबर है बी सी बटा ई एफ, क्योंकि बी सी हम देखते हैं कि दो टाइम्स बी पी है, इसलिए हमने बी सी का मान दो टाइम्स बी पी लिख दिया। और इसी प्रकार हम ई एफ देखते हैं कि दो गुना है ई क्यू के, तो हमने ई एफ को दो गुना ई क्यू लिख दिया, दो से दो कैंसिल हो गया, तो ये बराबर है बी पी बटा ई क्यू। तो दिस इंप्लाइज ए बी बटा डी ई बराबर है बी पी बटा ई क्यू, और हम देखते हैं कि कोण बी कोण ई के बराबर है, क्योंकि दोनों त्रिभुज अर्थात त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज डी ई एफ samroop हैं, इसलिए कोण बी कोण ई के बराबर है। तो हमने क्या किया, हमने प्राप्त किया ए बी बटा डी ई बराबर है बी पी बटा ई क्यू और कोण बी कोण ई के बराबर है, क्योंकि दोनों samroop त्रिभुज हैं। तो इसलिए एस ए एस समरूपता कसौटी से त्रिभुज ए पी बी ए पी बी samroop है त्रिभुज डी क्यू ई के। हमने एस ए एस अर्थात भुजा कोण भुजा समरूपता से हमने प्राप्त किया कि त्रिभुज APB samroop है त्रिभुज DQE के। हमें SAS समरूपता कसौटी क्या बतलाती है कि यदि एक त्रिभुज का एक कोण दूसरे त्रिभुज के एक कोण के बराबर है और इन कोणों के अंतर्गत करने वाली भुजाएं समानुपाती हैं तो दोनों त्रिभुज samroop होते हैं। तो हमने प्राप्त कर लिया कि त्रिभुज APB samroop है त्रिभुज DQE के। तो इसका क्या अभिप्राय हुआ? इससे अभिप्राय हुआ कि AP बटा DE बराबर है AP बटा DQ के। तो दोनों का हमने वर्ग किया दोनों पक्षों में और दूसरा समीकरण प्राप्त किया, अर्थात हमने प्राप्त किया दूसरा समीकरण AB स्क्वायर बटा DE स्क्वायर बराबर है AP स्क्वायर बटा DQ स्क्वायर, और ये हमारा दूसरा समीकरण हो गया। तो हम समीकरण एक से देखते हैं, हम समीकरण एक से क्या देखते हैं कि क्षेत्रफलों का अनुपात AB स्क्वायर बटा DE स्क्वायर है और हमने AB स्क्वायर बटे DE स्क्वायर का मान AP स्क्वायर बटे DQ स्क्वायर प्राप्त कर लिया है समीकरण दो में। तो समीकरण एक और समीकरण दो से हम कह सकते हैं कि एरिया ऑफ triangle ABC बटा area of triangle DEF AP square बटे DQ स्क्वायर के बराबर है। तो इस प्रश्न में हमने क्या किया? इस प्रश्न में हमने देखा कि दो त्रिभुज हैं ABC और DEF, दोनों samroop हैं। AP और DQ क्रमशः त्रिभुज ABC और DEF की माध्यिकाएं हैं, मीडियन है। हमें सिद्ध करना है कि उनके क्षेत्रफलों का अनुपात AP स्क्वायर बटे DQ स्क्वायर के बराबर है। अब हमने दो samroop त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात उनकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है, तो हमने समीकरण एक प्राप्त किया। हमने एक समीकरण से एक संबंध प्राप्त किया जिसने हमें, जिससे हमने प्राप्त किया कि त्रिभुज APB samroop है त्रिभुज DQE के SAS समरूपता कसौटी से, जिससे हमने समीकरण दो प्राप्त किया और समीकरण एक और दो के दोनों के दोनों से हमने प्राप्त किया कि एरिया ऑफ triangle ABC बटे एरिया ऑफ triangle DEF जो है वो AP स्क्वायर अर्थात माध्यिकाओं AP स्क्वायर बटे DQ स्क्वायर के बराबर है, अर्थात माध्यिकाओं के वर्ग के अनुपात के बराबर है।